हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल iPaper Classes में। और जैसे कि आप सभी लोग स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों कंप्लीट मैथ्स। क्या स्टूडेंट्स, कंप्लीट मैथ आज हम करेंगे आईसीआर का दोस्तों, आपकी टेक्नीशियन पोस्ट जो है उसके लिए आज आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों कंप्लीट पेपर, जो कि आपका होगा आउट ऑफ कौन सा दोस्तों 25 मार्क्स का, ठीक है ना, यानी कि 25 मार्क्स के 25 ही क्वेश्चन होंगे। तो इसमें दोस्तों 25 क्वेश्चन है, मैं आपके लिए लेके आया हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर कंप्लीट पेपर लेके आ जाइए, कंप्लीट पेपर लेके आ जाइए, पूरा पेपर लेके आ जाइए। तो मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सभी लोग स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इसमें हम दोस्तों 25 क्वेश्चन कर रहे हैं और मैंने आपके लिए दोस्तों पाँच से चार से पाँच क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों होमवर्क जिसे कहते हैं दोस्तों, छोटे बच्चों को देते हैं होमवर्क के लिए मैंने आपको दिए हैं 4 से 5 क्वेश्चन, वो इस सीरीज़ के लास्ट में है, ठीक है ना, वो क्लास के एंड में है, ठीक है ना। उन पाँच चार से पाँच क्वेश्चन का आप मुझे आंसर कमेंट में कर देना, ठीक है, आंसर कमेंट में कर देना। और साथ ही में दोस्तों बता दो, ये 25 के 25 क्वेश्चन, इनका कमेंट भी आप मुझे कर सकते हैं और आप मुझे बताना है कि आपके 25 में से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है, आपके 25 में से कितने क्वेश्चन बन पा रहे हैं, किसी के 20, किसी के 22, तो जैसे भी बने होंगे मुझे बताना ज़रूर एक बार, ठीक है ना, कमेंट में, ठीक है ना स्टूडेंट्स। जो कमेंट होती है कमेंट में ज़रूर बता देना कि सर मेरे इतने क्वेश्चन बने हैं, जिससे कि मैं अगले जो सेट कराऊं दोस्तों आपका नाम सबसे ऊपर ले सकूं कि ये अब की बार जो है ना दोस्तों इनका सिलेक्शन होना पक्का पक्का तय है, ठीक है। एज ए लाइक मान के चलो जैसे प्रियंका नाम के स्टूडेंट है, उनके 25 में से अगर मान के चलो कि उनके 20 भी आ रहे हैं ना दोस्तों, तो ये 80% रिजल्ट के आपके जो है ना दोस्तों मैथ्स में कंप्लीट है, ठीक है ना। 80% रिजल्ट पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी कि देखा जाए तो 20, यानी कि 80% रिजल्ट आपका बहुत अच्छा है प्रियंका का, तो इनका सिलेक्शन होना लाजमी है, ठीक है ना। अगर आप 80 प्लस नंबर लेके चलो ना अपने एग्जाम में, तो आपका सिलेक्शन होना पक्का है, लाजमी है, ये तो होना होना निश्चित है। तो इसलिए दोस्तों हम हर स्टूडेंट्स को मोटिवेट करते हैं, तो इसलिए दोस्तों आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप हमें भी मोटिवेट करो। और इस सेट पे 1000 लाइक का हम टारगेट रखते हैं स्टूडेंट्स, 1000 लाइक का, ठीक है। और साथ ही में दोस्तों बस छोटी सी अपडेट और है, क्योंकि काफ़ी टाइम लगने वाला है, क्लास में थोड़ी लंबी भी होगी, ठीक है ना, जैसे कि आपने देख लिया होगा सेकंड क्वेश्चन। तो शाम को 7 बजे दोस्तों, 7 बजे या 7:15 पे आपकी दोस्तों एक क्लास होगी, क्योंकि इसी क्लास के तुरंत बाद आपका एक दोस्तों हम साइंस का सेट चलाते हैं, आपने देखा भी होगा साइंस का सेट, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है आपके, उसमें 25 क्वेश्चन कराता हूँ मैं दोस्तों आपका डेली प्रैक्टिस सेट, ठीक है ना, तो उसको भी हम करेंगे दोस्तों, ठीक है ना, तो उसके लिए भी बने रहना। बाकी दोस्तों आपके कल से, कल से दोस्तों, कल से आपके लिए modern history, modern history of social science, ठीक है ना, मॉडर्न हिस्ट्री हम स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों आपके लिए। जो दूसरे टीचर हैं उनकी क्लासेस भी दोस्तों आपको वही तय समय से मिल जाएंगे, टेलीग्राम पर चले जाना, वहाँ पे जाकर देख लेना दोस्तों। बस टेक्निकल इशू के कारण टाइम आगे पीछे कर सकते हैं, क्लासें होंगी डेली होंगी, ठीक है ना। तो मॉडर्न हिस्ट्री की दोस्तों आपके लिए क्लास लेके आ रहे हैं, वो भी सोशल साइंस की, सोशल साइंस की जो आपकी दोनों आपकी जीके में भी हेल्प करेगी और आपके सोशल साइंस में भी हेल्प करेगी, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं सेशन को। स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप जितने भी नए बच्चे हो, जितने भी नए स्टूडेंट हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है ना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो बस एक सेकंड रुकिएगा, ये तो थोड़ी सी मुझे आपको अपडेट देनी थी, इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ, ठीक है ना। बाकी आप सभी लोग समझदार हैं ही हैं, क्लास को बहुत ज़्यादा शेयर कर दोगे अपने बीच, स्टूडेंटों के बीच में। और दोस्तों क्या करना है, एक काम और करिए, सबसे ज़्यादा पहले तो शेयर करिए क्लास को, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइव रिकॉर्ड बनाइए। लाइव रिकॉर्ड कम से कम सौ लाइव रिकॉर्ड चाहिए मुझे, सौ स्टूडेंट लाइव चाहिए, ठीक है ना। मैं भी आपके साथ में कमेंट में हूँ, कमेंट में रहता हूँ, याद रखना, मैं कहीं नहीं रहता हूँ, ठीक है ना, कमेंट देखता रहता हूँ आपकी स्टूडेंट। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। तो यदि टू की power n is equal to root thirty two हो तो एन के मान कितने हो, मतलब एन का मान क्या है, एन की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है। अगर क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़े दोस्तों, इफ टू की power n is equal to thirty two under root में स्टूडेंट सॉरी, तो then what is the value of n, n का मान कितना होगा। अगर आप बताइए दोस्तों मुझे एक स्टूडेंट, ये देखिए थोड़ा सा मैं इसको स्क्रॉल कर लूँ, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। यहाँ देखिएगा टू की power n is equal to, देखिएगा दोस्तों आप किस तरीके से कर सकते हैं इसको, ये अंडर रूट में होता है आपका टू की पावर फाइव, ठीक है ना। बत्तीस का जो होता है दोस्तों दो की पावर पाँच होता है, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, दो की पावर पाँच बटे दो हो जाएगा ना इस तरीके से। तो टू की power n is equal to दो की पावर पाँच बटे दो हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे अगर बेस सेम हो तो दोस्तों उनकी पावर क्या हो जाएंगी, इक्वल नहीं होती। अगर बेस सेम है तो उनकी पावर इक्वल होती, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, पाँच बटे दो। बताइए इस क्वेश्चन में क्या था आपका, इसका आंसर आ गया दोस्तों पाँच बटे दो। समझ में आया? अगर किसी की दोस्तों आपने लोग वाले क्वेश्चन किए होंगे, लोग वाले, उसमें क्वेश्चन होते हैं सारे के सारे ये वाले, ठीक है ना। अगर किसी का बेस सेम है तो उनकी पावर दोस्तों क्या होगी, वो इक्वल होती है, ठीक है। कर चुके हो क्वेश्चन, तो कैसा लगा क्वेश्चन? सबसे पहला थम्स अप करो और सेशन को शेयर करो अपने दोस्तों के बीच में। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, इसमें जरा देखिएगा क्या पूछ रहे हैं आपसे। यदि किसी संख्या का साठ प्रतिशत दो सौ में जोड़ा जाए, यदि किसी संख्या का साठ प्रतिशत दो सौ में जोड़ा जाए तो जो प्राप्त परिणाम संख्या के बराबर है, जो हमें दोस्तों आपका रिजल्ट प्राप्त होएगा ना, जो नंबर आएगा वो हमारी उसी संख्या के बराबर है, तो वो संख्या है कौन सी, इस ऑप्शन में से आप कर सकते हो, ठीक है ना। या देखिए इसको इंग्लिश में कर लेते हैं, if sixty percent of a number is added to a two hundred then the result is obtain is equal to the number, then what is the number. Option A B C D के हिसाब से बस एक मिनट का टाइम देता हूँ, आप मुझे इसका कमेंट में आंसर करो, बहुत फास्ट करिए जल्दी से, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूँ। करिए बहुत जल्दी से इसका आंसर कमेंट करिए मुझे फास्ट। मान के चलो कि वो संख्या कौन सी है आपकी, मान लिया चले, मान के चलो ऑप्शन के हिसाब से भी जा सकते हो आप, बाई ऑप्शन भी जा सकते हो। मान लिया मतलब किसी संख्या, let the number will be x, x का सिक्सटी परसेंट कितना होगा दोस्तों, अगर सिक्सटी परसेंट को हम फ्रैक्शन में तोड़ लूँ कितना जाएगा, बीस या साठ, बीस पंजे, हाँ जी बीस पंजे सौ, ठीक है ना। उसमें आपने क्या जोड़ दिया, दो सौ जोड़ दिया, तो वही संख्या हमें प्राप्त होती है, वही संख्या यानी कि एक्स जो हमने मानी थी वही प्राप्त होती है। ये इक्वेशन बन गई, इसे कर लेना इस तरीके से, ठीक है ना स्टूडेंट्स, इस तरीके से कर सकते हो। तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस के तीन एक्स बटे पाँच इज इक्वल टू दो सौ, तो ये जाएगी दोस्तों कितनी, दो एक्स बटे पाँच इज इक्वल टू दो सौ, ठीक है।
कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, बताइए मुझे एक बार। थोड़ा सा मैं अभी इस तरीके से हल्का सा हो जाता हूँ, तो x माइनस कितना आ गया तो दोस्तों आपका यहाँ से आ जाएगा सीधा सीधा two x is equal to दो सौ गुना पाँच एक हज़ार, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई पाँच सौ। कितने आ गई स्टूडेंट्स पाँच सौ। इसका ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आप बाई ऑप्शन भी जा सकते थे, जैसे 500 का 60 परसेंट आप लेके चलोगे कितना आएगा, 500 का 60 प्रतिशत अगर निकालते हैं दोस्तों इस तरीके से तो निकालते हैं, सौ पंजे पाँच सौ, यानी कि कितना आएगा छः, कितना आएगा दोस्तों तीन सौ। तीन सौ में अगर जब आप दो सौ जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों पाँच सौ। तो वो संख्या कौन सी थी आपकी पाँच सौ ही तो थी। इस तरीके से भी कर सकते हैं आप, बाई ऑप्शन भी जा सकते हो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छे तरीके से हर तरीके से क्वेश्चन को करने की कोशिश क्या करो, ऑप्शन से हो सके ऑप्शन से करने की कोशिश क्या करो, बट अपना कॉन्सेप्ट तो भूलो मत, कॉन्सेप्ट भूलना मत, याद रहे, ठीक है ना, क्योंकि हर कोई क्वेश्चन ऑप्शन से नहीं होता। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या पूछ रहे हैं आपसे, ठीक है। थोड़ा सा कलर मैं ऐसा कर लेता हूँ। हाँ, यदि 177 को one by two ratio two by three ratio four by five, यानी कि यदि एक संख्या है दोस्तों एक सौ सतहत्तर को एक बटे दो अनुपात दो बटे तीन अनुपात चार अनुपात को अगर इन तीनों अनुपातों में भागों में बांटा जाता है तो बताइए कि दूसरा भाग क्या होगा। आपसे पूछा हुआ है दोस्तों ये वाला टू बाई थर्ड क्या होगा, ठीक है। If 177 is divided into the three parts into the ratio 1 by 2 ratio 1 uh, 2 by 3 ratio 4 by 5, then what the then what will be the second part of the ratio। आपसे इसके वैल्यू पूछिए। इतने मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ दोस्तों, आप इसका आंसर मुझे कमेंट कर दिया करो। तो करिए जरा फास्ट करिए, मुझे इस क्वेश्चन का आंसर चाहिए आपसे, करो जल्दी जल्दी करो, ठीक है स्टूडेंट्स, करो फास्ट। तो चलिए दोस्तों इसका सॉल्यूशन भी देख लेते हैं, करते रहो आप। देखिएगा आपको क्या करना है, 177 को इतने रेशो में तोड़ना। तो मैंने आप, आपको बता रखा है कि 170 मतलब इस तरीके का अगर रेशो में आए ना कोई वैल्यू तो उसको एक्स मान लिया करो बहुत जल्दी से। One by two x plus के two by three x plus के four by five x is equal to one seventy seven, ये इक्वेशन बन गई। अब आपको कर लेनी है, बहुत आसान हो गया। इनका एलसीएम कितना आएगा देखा जाए तो दोस्तों, इसका इनका एलसीएम आ जाएगा आपका तीस, कोई दिक्कत बताइए मुझे, तीस आ गया है, ठीक है ना, या फिर इनका एलसीएम हाँ तीस ही आ जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों आपका पंद्रह एक्स, यह आपका हो गया दोस्तों कितना एक्स, बीस एक्स, ठीक है ना, ये आपका कितना हो गया दोस्तों चौबीस एक्स, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। वन सेवेंटी सेवन, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए दोस्तों, चौबीस और बीस चवालीस, और चवालीस और, और पंद्रह कितने जाएंगे दोस्तों आपके चौवन पाँच, fifty nine x is equal to one seven seven into thirty, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट कर लो कितनी आ जाएगी, फिफ्टी नाइन मतलब कितनी टाइम से चला जाएगा देखते हैं, अभी देखते हैं ज़रा, देखिएगा स्टूडेंट्स फिफ्टी नाइन, ठीक है, तो फिफ्टी नाइन थ्री नहीं हो जाएगा ये कैंसिल आउट। तो जब ये हो जाएगा तो यहाँ पे देखने का जरूर दोस्तों एक्स बराबर कितना आ गया नाइन्टी आ गया ना नाइन्टी। तो एक्स की वैल्यू आप इस वाले सेकंड टर्म में पुट अप कर दोगे तो टू बाई थर्ड एक्स, इसका टू बाई थर्ड निकाल लेंगे, सीधा सीधा हो गया काम खत्म। कितना आ गया तीस दूनी साठ, तो आंसर आ गया आपका साठ। बताइए कितना टाइम लगा उसको करने में, मुश्किल से एक या चलो पाँच सेकंड लगे, ठीक है ना, बस पाँच सेकंड। बताइए हो गया नहीं हो गया, कोई ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन था। इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूरे पूरे दोस्तों आएंगे, तो हम हर तरीके के प्रैक्टिस सेट लाएंगे, चाहे आपका साइंस का हो, सोशल साइंस का हो, या फिर मैथ्स का हो, या फिर जीके का हो। जीके का और आपका दोस्तों मैथ्स का तो हमने कंटिन्यू स्टार्ट कर दिए हैं, तो आपको हर हफ्ते एक सेट जरूर मिलेगा करने के लिए कंप्लीट मैथ का, ठीक है ना दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या पूछ रहे हैं वो क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर फोर, वह सबसे बड़ी संख्या क्या है जो दोस्तों चौबीस, छत्तीस, साठ को पूर्णतः विभाजित करती है। आप इतने कमेंट में आंसर करो, इस क्वेश्चन को सोल्व करो, ठीक है ना। इतने मैं क्वेश्चन रीड आउट करता हूँ। Question number four, what is the greatest number which is the exactly divided by the चौबीस, थर्टी सिक्स और sixty. Option number A B C D के हिसाब से आठ, चार, बारह, सोलह करो, जल्दी जल्दी करो और मुझे कमेंट करो आंसर। हर क्वेश्चन पे आपको मैं कम से कम चलो तीस सेकंड का टाइम तो दूंगा ही दूंगा, ठीक है ना। तो हम दोस्तों इसको कर सकते हैं किस तरीके से, आपको पूर्णतः विभाजित करने वाली संख्या इसमें कौन सी है। आपको दोस्तों ना इनका है ना सीधा सीधा क्या करना है, आपको एलसीएम या फिर एचसीएफ ना लेके आपको दोस्तों इसका ऑप्शन से जाना, बाई ऑप्शन जाना है, ठीक है ना। इसमें टाइम की सेविंग करनी है। आठ से इसको डिवाइड करके देख लो, तीनों कट रहे हैं क्या नहीं, चार से काट के देख लो, बारह से काट के देख लो, या फिर आपका सोलह से काट के देख लो, ठीक है ना। अगर मैं देखा हूँ दोस्तों बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस और बारह पंजे साठ, बारह से तो कंप्लीटली डिवाइड हो गया ना, ठीक है स्टूडेंट्स। जरा आठ से देखना काट के, आठ से कट रहा है, आठ या चौबीस और आठ से ये नहीं कट रहा है, चार से देखो दोस्तों चार छिंग चौबीस, चार निम छत्तीस, चार से पंद्रह चौबीस आठ कट रहा है। पर वो क्या पूछ रहे थे, ग्रेटेस्ट स्टूडेंट्स कौन सा जो सबसे बड़ी संख्या हो, तो इसलिए आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बारह। आया समझ में किस तरीके से हमने इस क्वेश्चन का आंसर किया, बारह आंसर आ जाएगा इसको, ठीक है। चलो आगे, आगे देखिएगा आपकी स्क्रीन पर जरा देखिएगा इसमें क्या पूछ रहे हैं आपसे वो क्वेश्चन में। यदि इस तरीके का x बराबर तीन बटे दो हो तो ये वाली, ये दोस्तों आपका आ जाता है एल्जेब्रा, कौन सा स्टूडेंट्स, एल्जेब्रा, ठीक है। करिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए मुझे फास्ट कौन सा हो जाएगा इसमें से, इंग्लिश में भी पढ़िए आप, करो और मुझे आंसर करो कमेंट, जल्दी करो जल्दी। x बराबर बस आपको यहाँ पे तीन बटे दो रखना है और कुछ नहीं करना है, इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी कुछ ना कुछ। अगर देखा जाए तो दोस्तों आपको इसमें बोर्ड मास वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, याद रहे बोर्ड मास वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन माइनस के फिफ्टी फोर टू जा वन जीरो एट यानी कि चौवन दूनी एक सौ आठ प्लस के छत्तीस गुना एक्स की वैल्यू दो बटे सॉरी तीन बटे दो माइनस के ग्यारह, दो से अट्ठारह बार चला जाएगा, अट्ठारह या चौवन हो जाएंगे तो इक्यासी माइनस के एक सौ आठ प्लस के चौवन माइनस के ग्यारह, इनको एक साथ जोड़ दो, इनको एक साथ जोड़ दो, तो कुल मिला के कितना हो गया दोस्तों पाँच और तेरह एक सौ पैंतीस माइनस के एक सौ उन्नीस, कितना आ गया स्टूडेंट्स, ये आ गया आप मुझे हिसाब से सोलह, ठीक है। कितना आ जाएगा दोस्तों आपका आंसर आएगा इसका सोलह। बताइए कितने स्टूडेंटों को सोलह आंसर आया, फास्ट करो कि सर मेरा ऑप्शन ए यानी कि ऑप्शन नंबर एक आया है, ठीक है ना, कमेंट करो बहुत फास्ट। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, ये ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ट्रिग्नोमेट्री की मैंने सीरीज चला भी रखी है आपके लिए, ठीक है ना। तो चलिए देखिएगा दोस्तों ये आपका है चतुर्थांश, जो दोस्तों हम का क्वाड्रेंट पढ़ते हैं ना, क्वाड्रेंट पढ़ते हैं तो उसका ही क्वेश्चन है चतुर्थांश का, चतुर्थांश का ये क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, वो प्रॉपर्टी इसमें यूज़ होनी है, ठीक है। बस ये वाली प्रॉपर्टी हो रही है मेरी ट्रिग्नोमेट्री के लेक्चर में, बाकी आपका सारा कंप्लीट हो चुका है। आज मैं वही कराता बट कोई नहीं, काफ़ी सारे स्टूडेंटों की कमेंट की वजह से प्रैक्टिस सेट ले, ओ सॉरी पेपर लेके आया हूँ, पूरा कंप्लीट पेपर लेके आया हूँ। तो यदि साइन थीटा बराबर साइन थीटा प्लस तेईस डिग्री बराबर कोस अट्ठावन है तो कोस पाँच थीटा का मान क्या है? यदि if sine theta plus तेईस degree is equal to cos fifty eight degree then what is the value of five theta. करो क्वेश्चन को, इसको मेरे को फास्टली बताओ इसके कमेंट में आंसर। मैंने आपको बताया हुआ कि दोस्तों जब मैं आपसे, आप कहते हो ना कि थोड़ा थोड़ा कम बोला करो, भाई ऑनलाइन क्लास चल रही है, ठीक है ना, तो देखो बोलते तो रहते ही हैं, सिंपल सी बात है, आप क्वेश्चन को पॉज कर लिया करो फिर उसका आंसर कर दिया करो, बस यही तो होता है। <clears throat> कौन सा हो जाएगा देखिएगा, sine theta plus twenty three is equal to cos अट्ठावन, थोड़ा सा इसको मैं कलर को ऐसा कर लेता हूँ, ये वाले लेता हूँ, कोस फिफ्टी एट, ठीक है, फिफ्टी एट डिग्री। तो दोस्तों एक प्रॉपर्टी होती है हमारी, इसको मैं आपको बता दूंगा लेक्चर में, भाई यहाँ पे हम क्वेश्चन करने के लिए आए तो क्वेश्चन ही करेंगे। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ दोस्तों, साइन नाइन्टी माइनस के फिफ्टी एट डिग्री, ठीक है ना, साइन नाइन्टी माइनस के थीटा होता है आपका कोस थीटा। तो यहाँ पे साइन से साइन जब आपका सेम हो, इस तरीके की कंडीशन सेम हो स्टूडेंट, तो हम क्या कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे सीधा सीधा हम दोस्तों ये आपका इस तरीके से कैंसिल आउट हो जाता है, पर हम काटते नहीं, तो थीटा प्लस तेईस डिग्री is equal to क्या हो जाएगा नाइन्टी माइनस के फिफ्टी एट डिग्री। तो ये फिफ्टी एट इधर आ जाएगा तो थीटा प्लस कितना हो जाएगा दोस्तों आपके हो जाएगा, मेरे हिसाब से हो जाना चाहिए आठ तीन ग्यारह इक्यासी डिग्री is equal to नब्बे। तो थीटा की वैल्यू आपकी आ गई दोस्तों नौ डिग्री। थीटा की वैल्यू कितनी आ गई है नौ डिग्री। जब थीटा की वैल्यू नौ डिग्री आ गई तो कोस पाँच थीटा, कोस पाँच थीटा, थीटा की जगह नौ, तो कितना आ गया दोस्तों आपका कोस पैंतालीस। और कोस पैंतालीस का मान आप जानते होंगे, कमेंट करो मुझे कौन सा इसमें से आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। मैं आपके आंसर तक ही लेके आ गया हूँ, बस आप कोस पैंतालीस का मुझे आंसर बता दीजिए, आपका क्वेश्चन कंप्लीट होगा। चलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है ना। इसका आंसर आप मुझे कमेंट करो बहुत फास्ट। चलें दोस्तों आगे, तो चलो क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसमें देखिएगा जरा आपसे क्या पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, यदि एक अर्धवृत्त का क्षेत्रफल छह सौ तिरानवे वर्ग सेंटीमीटर है तो इसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। मैंसुरेशन दोस्तों क्या आ गया आपका, मैंसुरेशन आ गई है, क्षेत्रमिति, ठीक है, क्षेत्रमिति आ गई है student. If the area of a semi circle is six ninety three square centimetre then find its radius in centimetre. आपको इसकी रेडियस फाइंड आउट करनी है दोस्तों, किसकी, किसकी है दोस्तों, आपके सर्कल की, सेमी सर्कल की, ठीक है ना। आपको रेडियस फाइंड आउट करनी है। आप मुझे बताइए दोस्तों आपके सर्कल का एरिया का फॉर्मूला क्या था, पाई आर स्क्वायर बताया था सर आपने, फिर उसका मैंने हाफ कर दो ना, दिमाग तो लगाओ, सिक्स नाइन्टी थ्री है तो आर स्क्वायर की वैल्यू हमें यहाँ से फाइंड आउट करनी है, हो जाएगा सिक्स नाइन्टी थ्री अपॉन में पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, ये थ्री है याद रहे, सांप सा बन गया था, ठीक है ना। और ये, ये नीचे दो था तो ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है।
कोई प्रॉब्लम यहाँ तक तो नहीं होगी। अब चलो सीधा सीधा करते हैं, सीधा सीधा पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, ठीक है, हम्म बाईस से तो आपका बाईस कैंसिल आउट हो गया, और ये क्या हो जाएगा, मुझे लग रहा है अभी रुक जाओ, यदि एक अर्धवृत्त का क्षेत्रफल छः सौ तिरानवे वर्ग सेंटीमीटर है तो उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए, इसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। बाईस बटे सात इंटू में आर का स्क्वायर अपॉन में two is equal to six ninety three, ठीक है, हाँ तो बाईस से कट जाएगा, हाँ सॉरी ये बाईस तो मैंने गलत लिख दिया, अरे बस थोड़ा जल्दीबाजी में हो जाता है ना स्टूडेंट्स, पता नहीं चलता कब में क्या लिखा गया, ठीक है ना, कोई बात नहीं, आप समझ तो गए होंगे ना। तो बाईस से जब इसे काटोगे तो कितना बाईस थे छियासठ, और कितने बचेंगे यहाँ पे दोस्तों, छियासठ, नौ में से छः गए तीन, ठीक है, हम्म दो से यहाँ पे दो आना था, अरे सॉरी दोस्तों, चलो एक बार इसको मैं दोबारा कर लेता हूँ, एक बार रुक जाना बस आप स्टूडेंट्स, कभी कभी जल्दीबाजी में दोस्तों थोड़ी सी ये एग्जाम में होता है आपके साथ में भी, ठीक है ना, मेरे साथ में भी हो रहा है, ठीक है। तो सिक्स नाइन्टी थ्री अपॉन में बाईस, ठीक है ना, ये नीचे जाएगा ना बाईस गुना सात, और जो नीचे वाला है दोस्तों आपका वो कहाँ पहुँच जाएगा आपका इंटू टू, ठीक है, दो से ग्यारह बार कटेगा ये वाला, और ग्यारह से काटेंगे कितनी बार, ये कटेगा आपका ग्यारह छः छियासठ और ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है ना। तो ये आ गया आपका सिक्सटी थ्री मल्टीप्लाई सेवन, तो आर का स्क्वायर is equal to आ गया सिक्सटी थ्री मल्टीप्लाई सेवन, और इसके हो जाएगा तो फैक्टर सेवन नाइन इंटू सेवन, ठीक है ना। तो आर अंडर रूट पहुंच जाएगा यहाँ पे, सीधा सीधा अंडर रूट में जाने के कितना आ गया आपका बाहर दोस्तों, सात आ गया, एक तीन आ गया, तो कुल मिला के इसका आंसर आ गया इक्कीस सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर। हो गया क्वेश्चन आपका स्टूडेंट्स, हो गया। चलें आगे <clears throat> चलें, अब मुझे लग रहा है गला बैठेगा आज, पक्की बात है भाई साहब, ठीक है। देखिएगा दोस्तों आपका आ गया question number eight. Question number eight में आपसे क्या पूछ रहे हैं स्टूडेंट्स, एक समचतुर्भुज की एक भुजा और दो विकर्णों में से एक की लंबाई छः सेंटीमीटर है, प्रत्येक सॉरी प्रत्येक है, यानी कि छः सेंटीमीटर की लंबाई है, और समचतुर्भुज का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। यानी कि दोस्तों आपसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आपके दोस्तों मेंसुरेशन का, ठीक है ना, मेंसुरेशन का आपका एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर को हम इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। The length of a one side and the one of the two diagonals of a rhombus is six centimetre each, ठीक है। तो find the area of a rhombus. Rhombus के एरिया निकालने के लिए आपको फॉर्मूला बताया था आपको दोस्तों, एक बटे दो D one cross D two, ये वाले भी हेल्प ले सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। अगर रोम्बस देखा है दोस्तों आपका, मैं रोम्बस बनाने की कोशिश करता हूँ, ये देखिए इस तरीके का रोम्बस होता था आपका, ठीक है। एक डायगोनल ये हो गई, एक डायगोनल आपकी ये हो गई, ठीक है ना। इसमें से एक की साइड दे रखी है उन्होंने छः, और ये कंप्लीट डायगोनल दे रखा है दोस्तों, इन्होंने पूरी लेंथ दे रखी है इसकी छः। तो मैं इसको दोस्तों यहाँ तक यहाँ तक लिख लूँगा, कितना हो जाएगा छः यानी कि तीन, और इसके सामने वाला दोस्तों आपका बन जाएगा समकोण त्रिभुज। अगर देखा है दोस्तों हमें एक साइड यानी कि ये वाला डायगोनल की ये वाला यहाँ से लेकर, चेंज करता हूँ ज़रा कलर को बताता हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक की लेंथ हमें निकालनी है, तो हमें सीधा सीधा डी टू की वैल्यू पता लग जाएगी। डी वन तो हमारा छः है ही है ना, तो डी टू निकालने के लिए दोस्तों क्या कर रहा हूँ मैं, देखिएगा। अब देखिए आप, ये तीन दे रखा है, छः दे रखा है, छः का स्क्वायर छत्तीस इज इक्वल टू तीन का स्क्वायर नौ, बेसिस का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर इज इक्वल टू दोस्तों कितना जाएगा, छत्तीस में से नौ गए, कितने बचेंगे, बताइए, सत्ताईस अंडर रूट में, ठीक है, तीन तीन आ गया, तो आपका ये आ गया तीन रूट तीन। तो ये पूरा कितना हो जाएगा दोस्तों, ये पूरा गुना दो कर दीजिए तो कंप्लीट आपका जैसे मान के चलिए ए बी सी और डी, तो ए सी कितना हो जाएगा दोस्तों, ए सी, ए सी आपका हो जाएगा दोस्तों दो गुना, दो गुना तीन रूट तीन हो जाएगा आपका छः रूट तीन, ठीक है, छः रूट तीन। तो आपको पता लग गया कि डी टू जो है दोस्तों वो आपका है छः रूट तीन, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको स्क्रॉल कर लेता हूँ, तो इससे आपका एरिया निकल जाएगा दोस्तों एक बटे दो। डी वन कितना था दोस्तों आपका छः, और दूसरा जो आपका दोस्तों कितना है छः रूट तीन, कोई दिक्कत, दो तिया छः, छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह रूट तीन, आंसर आ गया अट्ठारह रूट तीन। बताइए कोई प्रॉब्लम तो नहीं इस क्वेश्चन में, बहुत आसानी से कर सकते हो आप दोस्तों। बस एक आपको कौन सी प्रॉपर्टी लगानी होती है, ट्रायंगल की, पाइथागोरस ट्रिपलेट लगाइए, सीधा सीधा क्वेश्चन हो जाता है आपका रोम्बस का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं, आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा इसको मैं ऊपर कोशिश कर रहा हूँ, चलो कोई बात नहीं, हम इसको यहीं करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा इसमें क्या पूछ रहे हैं आपसे, पहले आप इसको रीड आउट कर लीजिए अच्छे तरीके से, करो बहुत फास्ट। एक आयताकार की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात जो है दोस्तों वो इतना दिया हुआ है, तो इसके परिमाण और क्षेत्रफल का अनुपात क्रम से इतना है, तो आयताकार की लंबाई कितनी है। The ratio of a length and breadth of the rectangle is five ratio two respectively. The ratio of its perimeter and the area of one ratio three respectively. What is the length of the rectangle? अब मान लीजिए दोस्तों आपका एक रेक्टेंगल दे रखा है, उसकी जो है ना लेंथ और ब्रेथ का रेशियो कितना दे रखा है स्टूडेंट्स, लेंथ और ब्रेथ का रेशियो दे रखा है इन्होंने पाँच एक्स और टू एक्स। मैं हमेशा करता हूँ दोस्तों इनको आउट किससे, रेशो से, एंड द पैरामीटर, पैरामीटर का रेशियो और एरिया का रेशियो दे रखा है दोस्तों वन रेशो थ्री। पैरामीटर क्या होता है दोस्तों आपका रेक्टेंगल का, अगर ये रेक्टेंगल इस तरीके का, ये एल होगी और ये आपकी बी होगी, ठीक है ना, तो इसका पैरामीटर होता है आपका two into L plus B is equal to कितना दे रखा है इन्होंने, जरा ध्यान दीजिएगा इसमें कितना दे रखा है वन पैरामीटर, और दोस्तों इसका जो एरिया दे रखा है वो कितना दे रखा है तीन, यानी कि इसकी एल इंटू बी कितना दे रखा है तीन। तो ये दो इक्वेशन आपकी सेट हो चुकी है, इसमें वैल्यू पुटअप करिए और आपकी दोस्तों कौन सा जो भी आपसे पूछ रहा है आयताकार की लंबाई, इसकी एल निकल के आ जाएगी, यानी कि पाँच एक्स की वैल्यू। जरा देखिएगा इसको कैसे करता हूँ मैं, एल प्लस बी पाँच और दो सात एक्स, सात एक्स यानी कि इक्वेशन फर्स्ट से, इसको मैं हल्का यहाँ लिख लूँ, कोई दिक्कत तो नहीं, इक्वेशन फर्स्ट से, ठीक है, सात दूनी चौदह एक्स बराबर आपका आ जाएगा दोस्तों fourteen x is equal to one, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों वन अपॉन फोर्टीन, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है बताइए, ये आपका हो जाएगा। और एल इंटू बी यानी कि ये कितना हो जाएगा दोस्तों एल इंटू बी पाँच दूनी दस एक्स का स्क्वायर, दस एक्स का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना आ जाएगा दोस्तों आपका, कितना आ जाएगा मुझे बताइए, दस एक्स का स्क्वायर इज इक्वल टू तीन, ठीक है ना, एल इंटू बी तो होता है आपका, हाँ, तो पाँच एक्स इंटू दो एक्स इज इक्वल टू पाँच दूनी दस एक्स का स्क्वायर इज इक्वल टू तीन, तो एक्स का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना जाएगा तीन बटे दस, ठीक है, तीन बटे दस। और जबकि इन्होंने क्या पूछ रहे हैं दोस्तों आपसे, इसकी लेंथ पूछ रहे हैं, एक्स की वैल्यू पूछ रहे हैं आपसे, एक्स की वैल्यू, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मुझे लग रहा है आई थिंक कहीं प्रॉब्लम नहीं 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 नहीं, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू आई आपकी वन अपॉन फोर्टीन और आपके दोस्तों अगले वाले की आई है थ्री बाई टेन, कहीं प्रॉब्लम तो नहीं हो गई, एक आयताकार की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पाँच अनुपात दो है, लंबाई ये है और आपकी चौड़ाई इतनी है, दे रखा है सही है एकदम। और परिमाप और क्षेत्रफल का अनुपात, परिमाप जो है ना दोस्तों आपका दे रखा है two into L plus B one, उसका अनुपात, सॉरी ये अनुपात दे रखा है, अनुपात, सॉरी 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 हमने यहाँ पे ध्यान नहीं दिया था, कोई बात नहीं, चलो इतना तो दोस्तों कर ही सकते हो ना दोस्तों। L plus B is equal to, चलो इसको मैं यहीं पे करता हूँ अनुपात, क्वेश्चन को बहुत है ना एक अच्छे तरीके से रीड आउट करना है, सॉरी इस बात के लिए। और L into B is equal to कितना दे रखा है दोस्तों आपका तीन, तो यानी कि ये दे रखा था, ठीक है। तो ऊपर कितना आया था दोस्तों आपका फोर्टीन एक्स, नीचे आया था कितना आपका ten x square is equal to कितना आ गया था दोस्तों आपका one by three, x x cut जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और ये हो जाएगा दोस्तों आपका x की वैल्यू यहाँ से निकल के जो आएगी स्टूडेंट वो आपकी निकल के आएगी, इसको छोड़ देना, ये गलत हो गया था। x की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी दोस्तों आपकी कितनी, दस बटे तीन, ठीक है, और नीचे चला जाएगा आपका फोर्टीन, ठीक है ना, नीचे चला जाएगा आपका मेरे हिसाब से x इधर चला जाएगा, तो हाँ चलो कोई बात नहीं, इसको मैं एक बार और इरेज कर देता हूँ स्टूडेंट, हो जा भाई। यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी आपकी दोस्तों चौदह गुना तीन बटे दस, ठीक है, टू सेवन जा फोर्टी और टू फाइव जा टेन, ठीक है ना, सात या इक्कीस बटे पाँच, एक्स की वैल्यू यहाँ से आ गई आपकी इक्कीस बटे पाँच, ठीक है स्टूडेंट। अब आपको इसमें रख देनी है लेंथ में यहाँ पर, तो जब आप यहाँ पे रखोगे दोस्तों तो एल बराबर कितना था हमारा पाँच एक्स, एल बराबर था आपका पाँच एक्स, तो पाँच गुना इक्कीस बटे पाँच, तो कुल मिला के यहाँ से सीधा सीधा आ गया आपका आंसर पाँच, सॉरी इक्कीस, सॉरी सॉरी यहाँ से आ गया आपका स्टूडेंट्स एल बराबर इक्कीस सेंटीमीटर, यानी कि इक्कीस यूनिट जो भी आपका ऑप्शन नंबर सी। कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही दोस्तों? थोड़ी सी बाई मिस्टेक हो जाती है कभी कभी कैलकुलेशन में, ये तो लाजमी है क्योंकि हम भी क्या है इंसान है ना कि कोई मशीन है, ठीक है ना। तो आया समझ में, इसको थोड़ा सा छोड़ देना, कभी कभी दोस्तों हो जाता है ये, तो कोई बात नहीं, चलो इतनी गलती तो चलती रहती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, इसका आंसर मुझे आप कमेंट करो बहुत फास्ट। वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसके द्वारा पच्चीस तिहत्तर सत्तानवे को भाग देने पर प्रत्येक दशा में समान शेषफल बचे, समान शेषफल बचे, ऐसी कौन सी संख्या है इसमें से दोस्तों आप मुझे बताइएगा जिससे हम भाग करें तो समान शेषफल बचे। तो इसको हम बाई ऑप्शन करेंगे बहुत fast. The greatest number by which dividing पच्चीस तिहत्तर सत्तानवे leave the same of a remainder in each case. कौन सा ऑप्शन आएगा दोस्तों जरा देखिएगा, इक्कीस से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे कितना आएगा, इक्कीस से कम इक्कीस चार बचेंगे, इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस तीन तिरसठ, इक्कीस चार चौरासी, तिरसठ कितने बचे दोस्तों, तेरह में से नौ गए चार, यानी कि तिरसठ जब हम घटाएंगे, ठीक है ना, इक्कीस चार चौरासी, तो यानी कि इक्कीस आपका फेल हो गया, लास्ट लास्ट में बचते तीन, छः चौक चौबीस और छः, ये भी छः भी फेल हो गया आपका। चौबीस से करते हैं दोस्तों एक, ठीक है ना। चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस तीन बहत्तर एक, चौबीस चौके छियानवे एक, ये आपका सेट बैठ गया। सीधा क्या करना है दोस्तों, आप इसको डिवाइड करिए और रिमाइंडर आपके सेम बचते चले जाएंगे। जो रिमाइंडर है ना दोस्तों आपको 24 से डिवाइड करने पर एक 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 आ रहा है। बताइए इसमें क्या था क्वेश्चन में, आगे चलें। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आएंगे निश्चित है, ठीक है ना। अलजेब्रा है, कुछ भी पूछ सकता है आपसे, तो आपको इसको ऐड करना है। ऐड करना देखिए जरा देखिएगा थ्री थ्री थ्री, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करना, ठीक है ना। आप इसको कर सकते हो, पॉइंट से पॉइंट मिला के करना होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक्स का मान क्या है यदि इतने बराबर इतना है, what is the value of x यदि इतने बराबर इतना है, ठीक है ना। तो यदि इसको भी आप कर सकते हो, सेवन फाइव एट जीरो में से आपको घटा देना है कितना, three four four zero zero चार, लास्ट में चालीस आ रहा है, चलो कोई बात नहीं। फिर वही मैं थोड़ा सा ये होता है ना दोस्तों, क्या सात में से, हाँ सॉरी पाँच है, पाँच, तो यहाँ पर आ गया एक, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस कौन सा ऑप्शन मारा, वाह भाई वाह, ठीक है ना। सात में से तीन गए चार, तो इकतालीस चालीस, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। आगे चलूँ, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा। अरे रुक जा भाई, भाग क्यों रहा है। यदि दो संख्याएं हैं सत्रह सौ अट्ठाईस और के, उनका लेसा कितना दे रखा है दोस्तों इक्यावन सौ चौरासी, और महत्तम समापवर्त्य दे रखा है दोस्तों एक, तो के का मान कौन सा है इस ऑप्शन में से, करो। If the least common if the least अच्छा चलो कोई बात नहीं, common of a two numbers is a सत्रह सौ अट्ठाईस एंड के, उनका जो दोस्तों लीस्ट कॉमन दे रखे है दोस्तों उनकी संख्याओं का, वो कितना रखा है इक्यावन सौ चौरासी, and greatest factor, least common factor और ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर इक्यावन सौ चौरासी एंड वन है, तो then find the value of k. कर लोगे आप इसको, बताइए मैं बताऊं। इसका एक फॉर्मूला भी होता है दोस्तों, first number multiply second number is equal to S C F into L C M. पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर होता है दोस्तों आपका लेस है गुना मैस है, ठीक है ना। पहली संख्या सत्रह सौ अट्ठाईस गुना में k is equal to S C F into एक इक्यावन सौ चौरासी, के की वैल्यू यहाँ से आप फाइंड आउट करते हो तो इक्यावन सौ चौरासी अपॉन में सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है। अरे भाई दो बन जा कम वक्त, कितनी बार चला जाएगा, थ्री टाइम्स, ऑप्शन आ गया आपका सी, ठीक है, हो गया आंसर इसका। बताइए समझ में आ गया, आगे चलूँ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर चल रहे हैं दोस्तों हम धीरे धीरे। दस सेंटीमीटर की लंबाई वाले आयताकार आकृति का क्षेत्रफल एक वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर है, तो वृत्त की परिधि कितनी है। जरा इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो पहले तो आप, ठीक है, फिर इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट करो। If question number fourteen, ten centimetre the area of a rectangular shape of a length is equal to the area of a circle, what is the circumference of a circle. मुझे इस क्वेश्चन में थोड़ी सी डाउट लग रहा है, फिर भी हम देखते हैं कोशिश करने की, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है दोस्तों, आपके एसएससी के एग्जाम से उठाया हुआ क्वेश्चन है ये वाला, दस सेंटीमीटर, क्योंकि हो सकता है कि जरूरी नहीं कि ऑप्शन में इसका आंसर हो, ठीक है। देखता हूँ दोस्तों इसको करने की।
दस सेंटीमीटर के आयताकार लंबाई वाले, अच्छा देखेंगे जरा, आयताकार दस सेंटीमीटर लंबाई वाले आयताकार का जो उसका क्षेत्रफल है, चलो ठीक है ना, एल इंटू बी बराबर वो बराबर है वृत्त के क्षेत्रफल के। चलो तो क्या पूछ रहे हैं, वृत्त की परिधि टू पाई आर आपसे पूछा हुआ है, ठीक है ना, टू पाई आपसे पूछा हुआ है, एल कितना है दस, बी की वैल्यू तो दे ही नहीं रखी, जब बी की वैल्यू नहीं दे रखी है तो क्या करेंगे, क्या करेंगे आ, मेरे हिसाब से फिर ये इसका जो ऑप्शन नंबर डी है ना दोस्तों, ये हो जाएगा मेरे हिसाब से, क्योंकि जब इन्होंने बी की वैल्यू दी ही नहीं है तो हम इसको कर ही नहीं सकते, इसको कंपेयर ही नहीं कर सकते कभी भी, तो कांट फाइंड इट. हो सकता है दोस्तों आपके क्वेश्चन इस तरीके के दे दें एग्जाम में, ठीक है ना, बट एक परसेंट चांस होता है ऐसे एग्जाम में मिलने का, बाकी दोस्तों नाइन्टी नाइन परसेंट आपके दोस्तों वही मिलेंगे जिसमें आपका आंसर ये होगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, <clears throat> बहुत ही अच्छा और उम्दा क्वेश्चन है, जरा इसको पढ़ो और इसको करो और मुझे कमेंट करो इसका आंसर क्या होगा। ये सारी की सारी वैल्यू अंडर रूट में जरा ध्यान दे लेना, ठीक है ना दोस्तों, टाइपिंग में माई मिस्टेक होगा, इस तरीके से देख लेना ये वाला जो हिंदी में लिखा हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, करना मुझे जरा इसका कमेंट में आंसर। कौन सी संख्या इनमें से सबसे छोटी है, ये तो है नहीं, ठीक है ना, करना जरा। ऐसे क्वेश्चन को दोस्तों हम कर सकते हैं किस तरीके से, जैसे ये दिया हुआ है, इसका दोस्तों आप क्या कर दीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, अंडर रूट दस plus under root four four का स्क्वायर करोगे तो इसकी वैल्यू कुछ ना कुछ तो आएगी, ठीक है ना, दस प्लस चार प्लस कितना आएगा दोस्तों आपका फोर रूट दस, ठीक है, तो कुल मिला के आपका दोस्तों चौदह प्लस चार रूट दस, ठीक है, कोई यहाँ तक प्रॉब्लम तो नहीं हुई आपको, तो यहाँ यहाँ यानी कि यहाँ तक आप आ गए, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों हम इस वाले ऑप्शन को कर ले, ये वाले देख लेते हैं, ग्यारह और तीन तो सीधा सीधा चौदह हो ही गए दोस्तों, हमें दिखाई दे रहा है, और दो रूट तैंतीस आ जाएगा सीधा सीधा। इसमें देखना दोस्तों सात सात चौदह तो हो ही गए दोस्तों आपका, और सेवन सेवन या फोर्टी नाइन यानी कि फोर्टी, ये तो आपका दोस्तों सबसे बड़ा हो गया, ट्वेंटी एट आ गया इसका, तो इसका स्क्वायर करोगे तो ट्वेंटी एट आ रहा है, तो ये तो सबसे बड़ा हो गया। अब इसमें और इसमें हम कंपेयर कर लेते हैं इन दोनों में, ठीक है ना, इसमें और इसमें, तो चौदह प्लस चार रूट दस, अगर देखा है दोस्तों आपका दो रूट, ये आपका दोस्तों ग्यारह या तैंतीस था, ठीक है ना, तो दस का कितना होगा, अगर एक अप्रोक्सीमेट चले स्टूडेंट्स तो हम कितना बैठता है, चार गुना थ्री का थ्री पॉइंट समथिंग ना, चार तिया बारह, चौ चौदह और बारह कितना होगा दोस्तों आपके छब्बीस, ठीक है, एक अप्रोक्सीमेट लेके चला हूँ स्टूडेंट, ठीक है ना। इसमें भी देख लेते हैं, चौदह प्लस दो इंटू मल्टीप्लाई में तैंतीस का देखा जाए तो दोस्तों पाँच और छः, पाँच का पाँच पॉइंट समथिंग है ना स्टूडेंट्स, तो मैं ये कहता हूँ दस प्लस चौदह यानी कि चौबीस, तो मेरे हिसाब से दोस्तों आपका सबसे छोटा टर्म जो होनी चाहिए वो आपकी होनी चाहिए ऑप्शन नंबर पाँच दूनी दस, ये हो गया था छब्बीस, हाँ सॉरी यही वाली तो होनी चाहिए ना चौबीस, ठीक है चौबीस, तो ये ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए मेरे हिसाब से तो, ठीक है ना। इसका आंसर है आपका option number B, under root ग्यारह प्लस अंडर रूट तीन हो जाएगा क्वेश्चन। इस तरीके के एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, आपको कोशिश किया करो आप उसका स्क्वायर कर लो, ठीक है। आगे चलूँ, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं क्वेश्चन में, यदि एक वृत्त की त्रिज्या 50 सेंटीमीटर की वृद्धि कर दी जाए, एक वृत्त की त्रिज्या में पचास सेंटीमीटर की, पचास परसेंट की, पता नहीं क्या हो गया दिमाग। तो वृत्त के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? Question number sixteen, if the radius of a circle is increased by the fifty percent then by what percent of a area of the circle will be increase. तो आपको उसका एरिया में दोस्तों कितने परसेंट की वृद्धि हो रही है वो आपको करना है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, मैं आपका वेट कर रहा हूँ कमेंट का, ठीक है। एक मिनट दूंगा टाइम इसके लिए, क्वेश्चन करो, कमेंट करो फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपकी मेंसुरेशन से रिलेटेड है। बस मैं आपको बता देता हूँ, वृत्त का क्षेत्रफल होता है स्टूडेंट्स पाई आर स्क्वायर, ठीक है। एरिया जो होता है ना दोस्तों इसका पाई आर स्क्वायर, याद कर लेना। फिफ्टी परसेंट की वृद्धि कर रहे हैं दोस्तों, पाई से हमें लेना देना कुछ नहीं है। चलो दोस्तों करते हैं। अगर त्रिज्या, अगर मान के चलिए दोस्तों आपकी त्रिज्या परसेंटेज वाले क्वेश्चन को आप या तो फ्रैक्शन में तोड़ लो इसको, या फिर सौ मान लो। पहले इस त्रिज्या कितनी दोस्तों सौ थी, बाद में कितनी हो गई इसकी त्रिज्या डेढ़ सौ, तो यही तो होता है दोस्तों। तो इसको सीधा सीधा डिवाइड कर दो, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस छिका एक सौ पचास, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है। और यही मैं कह रहा था दोस्तों, आप पचास परसेंट का जब फ्रैक्शन में लाओगे तो यही आ जाएगा। कैसे कैसे बताऊं, एक बटे दो, ठीक है ना। दो से कितना हो गया दोस्तों, एक बढ़ जाएगा तीन, तो यही तो हो रहा है, वृद्धि तो हो रही है ना। तो पहले त्रिज्या कितनी थी दो, बाद में कितनी हो गई तीन, तो इसका स्क्वायर भी तो करेंगे ना, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल पूछ रहे हैं आपसे। तो दो का स्क्वायर कितना हो गया दोस्तों चार, चार से कितनी हो गई नौ हो गई, चार से कितनी हो गई दोस्तों आपकी नौ हो गई ना। ये आर का स्क्वायर, आर का स्क्वायर, समझ रहे हो कि नहीं। तो चार से कितनी होगी नौ हो गई, कितनी बढ़ गई पाँच बढ़ गई, पाँच बढ़ गई, कितने पे बढ़ गई दोस्तों चार, पाँच बटे चार गुना सौ, ठीक है ना। तो आपका आएगा दोस्तों one twenty five, one twenty five हो जाएगा आपका इसका आंसर। बताइए कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे समझ में नहीं आया तो दोस्तों कमेंट करो फास्ट। मैंने आपको बता दिया दोस्तों आपकी जो त्रिज्या पहले कितनी थी दो थी, फिर हो गई दोस्तों आपकी तीन, तो त्रिज्या दो थी ना, पर आर का स्क्वायर पूछा हुआ क्योंकि एरिया में, तो दो का स्क्वायर हो जाएगा आपका चार, ठीक है ना। जब आपका ये चार हो जाएगा तो इस तरीके से, तो फिर ये कितना है नौ, कितनी बढ़ रही है पाँच बढ़ रही है, कितनी बढ़ रही है चार पे, तो सौ पे कितनी, ठीक है। आगे समझ में वन ट्वेंटी फाइव आंसर आ गया आपका। आगे चलूँ, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर चल दिए हैं दोस्तों हम, और धीरे धीरे हम अपने सेशन के एंड में चल रहे हैं। A plus B plus C बराबर जीरो हो तो A B plus B C plus C A बराबर एक है, तो इसकी वैल्यू फाइंड आउट करो, यानी कि ए की पावर तीन प्लस बी की पावर तीन प्लस सी की पावर तीन बराबर क्या होगा। अगर दोस्तों ये, चलो कोई बात नहीं, अभी if A plus B plus C is equal to zero, A B plus B C plus C is equal to one, तो find the value of A की पावर थ्री प्लस बी की पावर थ्री प्लस सी की पावर थ्री। कमेंट में इसका मुझे आंसर का वेट कर रहा हूँ, करिए।
एक ट्रिक बताता हूँ स्टूडेंट, जरा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। ए की पावर थ्री प्लस बी की पावर थ्री प्लस सी की पावर थ्री माइनस के थ्री ए बी सी, ये ट्रिक नहीं है तो फॉर्मूला है, ठीक है ना, is equal to A plus B plus C, ये ब्रैकेट में, और आगे आपका बचता है दोस्तों आपका A square plus B square plus C square minus के ए बी माइनस के बी सी माइनस के सी ए। ये है दोस्तों भैया, पता कौन सा सूत्र, ये होता है झाम झमेला सूत्र, बहुत बड़ा सूत्र है भाई ये वाला, ठीक है ना। पर इसमें ये नहीं कि आपको कोई तीर तुक्के कुछ लगाना है, सीधा याद कर लेना, बात खत्म हो गई। यदि क्वेश्चन में, अब जो मैं बताने जा रहा हूँ जरा ध्यान से सुनना, यदि क्वेश्चन में आपका A plus B plus C बराबर जीरो आए, अगर इसकी वैल्यू जीरो हो तो ये ऑल ओवर जीरो हो जाएगा। सीधी बात है, जीरो की मल्टीप्लाई जब आप इसमें करोगे तो ये ऑल ओवर जीरो हो गया, तो ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस सी की क्यूब बराबर क्या आ जाता है दोस्तों आपका थ्री ए बी सी, ठीक है। हमें इसकी भी जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे A plus B plus C बराबर जीरो ऑलरेडी दिया हुआ, तो इसकी मैं मल्टीप्लाई करूँगा जीरो हो जाएगा तो थ्री ए बी सी। आंख मीच के ऐसे क्वेश्चन का कर देना करो आंसर, जब यहाँ पे ये दिख जाए आपको ये वाला, ठीक है। ये तो भटकाने के लिए दिया हुआ है आपके भटकाने के लिए, जिससे कि आप भटको, आंख मीच के लगा दिया करो और निकल जाया करो आगे अट्ठारहवें क्वेश्चन पर। अट्ठारहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जरा ध्यान दीजिएगा इसमें क्या पूछ रहे हैं आपसे क्वेश्चन में। जब एक विकर्ण सॉरी जब एक वर्ग का विकर्ण 24 सेंटीमीटर है, अच्छा जी क्वेश्चन में बहुत अच्छा पूछा हुआ है, तो उसकी परिधि का पता लगाओ। एक वर्ग, इसका एक विकर्ण दोस्तों आपको दिया हुआ है 24 सेंटीमीटर, ठीक है, तो वर्ग के विकर्ण ये दिया हुआ है, तो आपको इसका पैरामीटर फाइंड आउट करना है, ठीक है ना स्टूडेंट। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, इतने कमेंट करो। When the diagonal of a square is 24 centimeter, find its perimeter. 28, 48 root दो, 36 रूट दो, 46 रूट दो, कमबख्त रूट दो कहाँ भाग गए, ठीक है। तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कमेंट करिए मुझे फास्ट अच्छे तरीके से, ठीक है ना। आपका क्वेश्चन नंबर 18 चल रहा है, ये तो है नहीं, चलो मैं पहला तो कैंसिल कर देता हूँ, ये भी नहीं है भाई क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, अब मुझे सीधा सीधा दिखाई दे रहा है। देखना जरा, डायगोनल होता है दोस्तों स्क्वायर का कितना होता है, सीधा सीधा दिखाई दे रहा है, root two A is equal to fourteen two twenty four है, तो ए की वैल्यू क्या है दोस्तों आपके यहाँ, सीधा सीधा बारह दो, सीधा सीधा बारह रूट दो, कैसे आई, चौबीस बटे रूट दो, आप कैसे लिख सकते हो बारह गुना दो, यानी कि रूट दो गुना रूट दो। यहाँ कर रहे हैं ना कि मैं दोस्तों आपके लिए कोई कौन समझाऊंगा, ठीक है ना, बारह रूट दो, ठीक है, रूट दो आपका ए आ गया। आप क्या पूछा हुआ, चार गुना होती है दोस्तों, क्योंकि फोर ए होता है ना इसका, फोर ए, तो बारह चौका अड़तालीस और अड़तालीस रूट दो, सीधा सीधा मुझे दिखाई दे रहा था इसलिए मैंने डायरेक्टली कर दिया, ठीक है।
फोर ए होता है दोस्तों आपका पैरामीटर और अंडर रूट टू ए होता है दोस्तों आपकी डायगोनल, किसका, D I A G O N L, ठीक है ना, डायगोनल ऑफ स्क्वायर, ठीक है। और इसका जो एरिया होता है दोस्तों area of square is equal to A square. आया समझ में किस तरीके से करने की कोशिश की, अंडर रूट टू ए बराबर ट्वेंटी फोर दे रखा था, ए की वैल्यू निकाल ली, गुना चार कर दिया, सीधा सीधा अड़तालीस आ गया। अगला क्वेश्चन अगर समझ में आ गया तो आपका नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन है, जरा ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है। यदि इतने बराबर इतना बराबर इतना तो ए रेसो बी रेसो क्या होगा। क्वेश्चन दे रखा है if two A is equal to three B and three B is equal to two C then what will be the value of A ratio B ratio C. बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है दोस्तों, इन क्वेश्चनों में आप हमेशा एलसीएम लिया करो, ठीक है ना। आप मान के चलिए दोस्तों आपके दो तीन और दो दे रखा है, इसका एलसीएम आ गया आपका मान के चलिए छः, ठीक है, मानकर चलो, देखना क्वेश्चन हो गया दो तिया छः, तीन दूनी छः, दो तिया, लेकिन उस ऑप्शन को ढूंढ लो, ये आपका आंसर हो गया, कहानी खत्म, कहानी खत्म हो चुकी है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपका ऐसे भी आ सकता है, एक बटे दो ए बराबर एक बटे तीन बी बराबर एक बटे दो सी सकता है आपका, सीधा सीधा आपको इनका एलसीएम लो, कहानी खत्म कर दोगे सीधे सीधे क्वेश्चन की, ठीक है, हो जाएगा। तो तीन रेसो दो रेसो तीन, ठीक है। आगे चलूँ, अगला क्वेश्चन है जरा आपकी स्क्रीन पर, ये भी बहुत दूर बहुत देर से झांक रहा था क्वेश्चन, अरे यार रुक रुक रुक, हाँ ठीक है, ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है। If A upon B plus B upon A equal to एक, तो then find the value of A की पावर थ्री प्लस बी की पावर थ्री। अगर आप इसका फॉर्मूला याद हो तो आप इस क्वेश्चन पाओगे ना, तो फिर भैया छोड़ दो पेपर को, ठीक है ना। ये दे रखा है ये बराबर, ठीक है ना। तो यदि A upon B plus one B upon A is equal to one, देखिएगा क्वेश्चन इस तरीके से कर रहे हैं हम, A square plus B square नहीं आ गया, बताइए ए बी आ गया कि नहीं आ गया, एलसीएम लोगे जब आएगा ना, ठीक है। तो आपसे क्या पूछ रखा है उन्होंने, ए की पावर थ्री प्लस बी की पावर थ्री का, उसका फॉर्मूला देखिएगा जरा क्या होता है स्टूडेंट्स, ए की पावर थ्री प्लस बी की पावर थ्री का, A plus B A square plus B square minus के ए बी, ठीक है। तो ए प्लस बी समझ रहे हो ना कि नहीं, तो चले कोई बात नहीं। तो सीधा सीधा मुझे पता है कि A square plus B square की वैल्यू कितना है, ए बी। अगर मैं यहाँ पे ए बी रख दूँ और माइनस के ए बी यहाँ पे ऑलरेडी है, तो ये जब कटेगा तो ये जीरो नहीं हो जाएगा, जब जीरो हो जाएगा तो इसकी मल्टीप्लाई जीरो करोगे तो इसका आंसर कितना आएगा, जीरो नहीं आएगा। तो बताइए इसमें क्या था क्वेश्चन में, कुछ नहीं था, कुछ नहीं, हलवा, ठीक है, हलवा क्वेश्चन था ये आपका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जरा देखिएगा, इस हलवे को भी देखो, ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन है। यदि पी बराबर इतना है तो then find the value of ये, इसको मैं लिख देता हूँ सही से P, P square plus three P plus three. ये क्वेश्चन आपने हजार बार किया भी होगा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन किया नहीं किया है, बताइए मुझे एक बार, किया है तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन को मुझे कमेंट करो आंसर इसका क्या आएगा, ठीक है ना।
बस इस 99 को आप तोड़ लेना 100 माइनस वन करके, बहुत जल्दी कर पाओगे इस क्वेश्चन को आप, ठीक है, ठीक। और ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन तो इसमें सीधे सीधे ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि आप देख लो नाइन का स्क्वायर कितना होता है, या तो एट्टी वन तो वन वाला में आपका वन ये वाला हो गया और नाइन वाले में यह हो गया। तो कर सकते हो आप इस क्वेश्चन को, कमेंट करना मुझे इसका आंसर ट्वेंटी वन नंबर के क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट कर देना। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहा हूँ स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके पाई चार्ट यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। आपके बचते हैं दोस्तों यहाँ से तीन क्वेश्चन, एग्जाम में आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। एक पाई चार्ट दिया हुआ है दोस्तों आपके सेल्स की हुई है, इसमें दोस्तों ज्वेलरी ट्वेंटी फोर परसेंट है, ठीक है, ज्वेलरी, और आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स है दोस्तों आपका सिक्सटी परसेंट, ठीक है, और आपके क्लोथ्स जो है दोस्तों कपड़े वो है चालीस परसेंट, ठीक है, और ये दोस्तों बीस परसेंट फूड, दिख भी नहीं, रुक जाइएगा तो आगे दिख गया। पाई चार्ट के केंद्र में कुल कितना कोण बना है? केंद्र में दोस्तों हमारा कितने डिग्री का कोण बनता है, हमेशा याद रखना दोस्तों, ये कंप्लीट एंगल होता है, ये होता है तीन सौ साठ डिग्री का। इस क्वेश्चन में आपसे कुछ नहीं पूछा हुआ था, ठीक है, हो गया क्वेश्चन, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिएगा जरा क्या पूछ रहे हैं आपसे। Question number twenty three, below the pie graph pie chart showing the sales of a different item of the first quarter of the year, which items has the highest sales. वर्ष की पहली तिमाही में विभिन्न वस्तुओं की बिक्री को दर्शाने वाला पाई ग्राफ नीचे दिया गया है, तो किस वस्तु की सर्वाधिक बिक्री होती है? क्वेश्चन बहुत लेंदी है और दिया हुआ क्या है, किसकी सर्वाधिक बिक्री होती है। पढ़ने पढ़ने में कम से कम आपकी चली जाएगी आधा सेकंड, आधा सेकंड नहीं तीस सेकंड चले जाएंगे पढ़ने पढ़ने में, ठीक है ना। जबकि सबसे ज़्यादा बिक्री किसकी होती है, क्लॉथ की तो हो रही है चालीस परसेंट। आंसर लगाओ भागो, चालीस परसेंट होती है दोस्तों क्लॉथ की। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, एक कक्षा के छात्रों द्वारा चुने गए रंगों रंगों को दर्शाने वाला पाई ग्राफ नीचे दिया गया है, तो बाईस परसेंट छात्रों ने कौन सा रंग चुना है? ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। Below the pie graph of the showing colours of a picked by a student of a class twenty two percent of a students picked which colour. कौन से कलर को दोस्तों उन्होंने twenty five, twenty two percent जो स्टूडेंट क्लास के हैं उन्होंने कौन से कलर को पिक्ड आउट किया है? ट्वेंटी टू ग्रीन कलर, कौन सा स्टूडेंट्स ये, अरे चलो कोई बात नहीं, ग्रीन कलर है, वैसे तो मुझे ग्रे सा लग रहा है, ये ग्रीन कलर हो गया ना। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन हो गया आपके यहाँ तक, कुछ भी नहीं पता चला। ट्वेंटी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, जरा इसको करते हैं हम जरा बैठ के। तो चलिए दोस्तों इसका, उसका आंसर मुझे कमेंट करो फास्ट। एक पहिया है आपका, ठीक है, एक पहिया है और वो सौ चक्कर लगाता है इस तरीके से, कितने, एन बराबर सौ चक्कर लगाता है, और वो टोटल दूरी कितनी चलता है दोस्तों, आप डिस्टेंस चलता है बाईस किलोमीटर, ठीक है। तो आपको इसके बतानी है दोस्तों रेडियस, रेडियस ज्ञात करनी है, तो करिए, बताइए मुझे इसका क्या हो जाएगा इसका आंसर। इंग्लिश हिंदी दोनों बताइए मुझे।
पच्चीसवें क्वेश्चन पे इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, बाकी आपके लिए दे रहा हूँ दोस्तों क्वेश्चन। तो चलो इसका एक फॉर्मूला होता है आपका एन बराबर डिस्टेंस अपॉन में circumference of a circle two pi r. तो एन कितने हैं, सौ इज इक्वल टू कितना है दोस्तों, बाईस किलोमीटर। एक किलोमीटर कितने मीटर होता है, कमेंट करना जरा मुझे, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, देखो तो स्टूडेंटों को याद है कितने मीटर होते हैं, एक हज़ार मीटर होते हैं स्टूडेंट, याद रहे एक हज़ार मीटर। टू इंटू पाई की वैल्यू कितनी होती है दोस्तों आपकी, बाईस बटे सात, ऊपर चला जाएगा सात सीधा सीधा इंटू आर। तो देखिएगा यहाँ से आप किस तरीके से करोगे स्टूडेंट, सौ से तो सौ आपका पूरा पूरा कट जाएगा ना, इतना इतना ही है, बाईस से बाईस भी कट गया और दो से पाँच बार ये भी कट गया, तो सीधा आ गया दोस्तों आपका कितना, पाँच सत्ते पैंतीस। तो आर की वैल्यू आ गई आपके दोस्तों पैंतीस मीटर। ये आपकी रेडियस आ चुकी है पैंतीस मीटर। बताइए इस क्वेश्चन में क्या था, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई इस क्वेश्चन को करने में? इस क्वेश्चन में हलवा क्वेश्चन था दोस्तों, जरा देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे सेशन को हम अपने कंप्लीट कर रहे हैं और आगे देखिएगा दोस्तों आपके लिए मैंने दे रखे हैं दो क्वेश्चन, इन क्वेश्चनों को आप मुझे करके लाइए। तो मैं इसको थोड़ा सा अभी आपके लिए सही से दिखा देता हूँ। चलो भाई आ जाओ, धीरे धीरे हल्के हल्के से हो जाओ ऊपर, ठीक है। बस एक सेकंड रुकिएगा, ये कभी कभी लगता है जैसे सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम कर रहा हूँ, हाँ ठीक है ना। तो ये दोस्तों दोनों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे आप, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो इनके, फास्ट स्क्रीनशॉट लो, और इनके मैंने आंसर भी आपको कमेंट कर रखे हैं, ठीक है ना। आंसर भी मैंने मेंशन कर रखे हैं इसी वजह से आपके लिए, क्योंकि आपको प्रॉब्लम होती है कि सर आप आंसर नहीं बताते, आंसर नहीं बताते। दोनों के आंसर मैंने कमेंट कर रखे हैं, देख लेना। सेल्फ सोल्व 2022 ICAR एग्जाम का है दोस्तों, कमेंट कर सकते हो आंसर इसका, बाकी मैंने दिए हुए भी हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो और मुझे इसका आंसर बताओ। तो चलिए दोस्तों सेशन को हम कंप्लीट करते हैं। कैसा लगा सेशन कमेंट कर देना, किस तरीके का लगा, और आगे की क्लास भी इस तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो फिर भी कमेंट करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और फैला दो बहुत अच्छे तरीके से अपने ग्रुप में। Good bye all of you. और जो आपका दोस्तों साइंस का सेशन है उसमें आ जाना, बहुत बेस्ट वे में कराया जा रहा है और मैं अभी थक चुका हूँ अब कम्प्लीटली।